नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Study Centre 4u पर। आज हम पढ़ने वाले हैं गुरु पूर्णिमा पर आसान शब्दों में निबंध। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले। तो आइए शुरू करते हैं। गुरु पूर्णिमा सनातन धर्म की संस्कृति है। गुरु पूर्णिमा मूलतः भारत देश में मनाया जाने वाला पर्व है। इस दिन शिष्य अपने गुरु के प्रति आदर, सम्मान और कृतज्ञता व्यक्त करते हैं। भारत में गुरुओं को देवता तुल्य माना गया है। वैसे इस त्योहार को हर कोई नहीं मनाता, लेकिन बहुत से लोग इस पर्व को मनाते हैं और बहुत से लोग गुरु पूर्णिमा को काफ़ी भव्य उत्सव के रूप में मनाते हैं। यह पर्व हिंदू कैलेंडर के अनुसार आषाढ़ माह की पूर्णिमा को मनाया जाता है। गुरु पूर्णिमा मनाने के पीछे एक मान्यता भी है जो कि महर्षि वेद व्यास जी से जुड़ी हुई है। इस दिन महाभारत के रचयिता महर्षि वेद व्यास का जन्म हुआ था। उन्हीं की जन्मतिथि के उपलक्ष्य में गुरु पूर्णिमा मनाई जाती है और उनकी पूजा की जाती है। गुरु पूर्णिमा में आमतौर पर शिष्य अपने गुरुओं के लिए इस दिन कृतज्ञता व्यक्त करते हैं, लेकिन बहुत से लोग साधु संत आदि इस दिन स्नान ध्यान कर पूजा पाठ, आरती आदि करते हैं। भारत में गुरु को प्राचीन काल से देवता तुल्य माना गया है। प्राचीन काल में गुरु अपने शिष्यों को आश्रम में निःशुल्क शिक्षा देते थे। शिष्य अपने गुरुओं के लिए गुरु पूर्णिमा के दिन पूजा आयोजित करते थे। माना जाता है कि गुरु पूर्णिमा के दिन गुरु का आशीर्वाद लेने से शिष्यों को सन्मार्ग की प्राप्ति होती है। इस पर्व को हिंदू, बौद्ध, जैन एवं कई धर्मों के लोग बहुत ही हर्षोल्लास से मनाते हैं। इस अवसर पर स्कूल एवं कॉलेजों में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। हमारे जीवन में गुरु का विशेष महत्व होता है। गुरु हमें अज्ञान रूपी अंधकार से ज्ञान रूपी प्रकाश की ओर ले जाते हैं। गुरु अपने शिष्यों से कोई स्वार्थ नहीं रखते हैं। उनका उद्देश्य सभी का कल्याण ही होता है।
गुरुओं का हमें हमेशा सम्मान करना चाहिए, यह हमारा कर्तव्य है। दोस्तों, आपने देखा गुरु पूर्णिमा पर आसान शब्दों में निबंध। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.